ये सरकार ही rss चलाती है, प्रधानमंत्री तो कठपुतली। ये पूरा षड्यंत्र जो है चल रहा है, इसके खिलाफ हम लोग 7 मार्च को संसद का घेराव। वही लोग जिन्होंने उनको सत्ता में बिठाया था, आज वो अपने गांव-गांव में बोर्ड लगा रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी के लोग और उनके सहयोगी लोग यहाँ ना आए। मेरे आज भी याद है, भारतीय जनता पार्टी के लोग गले में सिलेंडर टांग टांग के और प्याजों की माला टांग टांग के घुमा करते थे जब महंगाई बात होती।
Chandra shekhar Azad इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं बातचीत के लिए। किसान आंदोलन 75 दिन से चल रहा है, क्या आपकी नज़र में क्या बीच का रास्ता है?
जी,
कोई हल नहीं निकल रहा।
बीच का रास्ता मेरे हाथ में नहीं है, सरकार के हाथ में। सरकार चाहे तो निकाल सकती है। किसानों की मांग मान ले, कोई जबरदस्ती किसी को पकड़ के क्यों अधिकार देना चाहते हो, उसकी मांग पूरा करना चाहते हो। किसान जब जो चीज़ नहीं चाहते क्यों दे रहे हो? मुझे लगता है कि सरकार को किसानों की मांग मान लेनी चाहिए। किसान मुझे लगता है घर वापस चले जाएंगे। उससे बुरा यह है कि 135 लोग से ज़्यादा शहीदगी हो चुकी है। प्राइम मिनिस्टर का एक ट्वीट नहीं आया, एक बार उन्होंने बात नहीं की। मन की बात करने वाले प्राइम मिनिस्टर क्यों किसानों के बीच नहीं जा रहे हैं? उनके मंत्री क्यों नहीं जा रहे हैं? वही लोग जिन्होंने उनको सत्ता में बिठाया था, आज वो अपने गांव-गांव में बोर्ड लगा रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी के लोग और उनके सहयोगी लोग यहाँ ना आए। तो ये कोई गुमराह करने वाली बात नहीं। किसान अपनी हक की लड़ाई लड़ रहे हैं और मैं उनका समर्थन करता हूँ।
प्रधानमंत्री जिस तरीके से संसद में कह रहे हैं कि एक जमात आंदोलन में शामिल हो जाती है, चाहे कोई सा भी आंदोलन हो, तो एक विपक्ष पर निशाना साध रहे हैं या जो समर्थन देने जा रहे हैं आंदोलन में उन पर निशाना साध रहे हैं।
देखिए, अभी तो किसानों की बात चल रही है, अभी तो महंगाई पे बात ही नहीं हुई है। मेरे आज भी याद है, भारतीय जनता पार्टी के लोग गले में सिलेंडर टांग टांग के और प्याजों की माला टांग टांग के घुमा करते थे जब महंगाई बात होती। आज पेट्रोल डीजल के दाम देख लीजिए और आज महंगाई गैस सिलेंडर के दाम देख लीजिए। तो ये जो सरकार है ये मुद्दों से बचना चाहती है। हम इनको भागने नहीं देंगे, वापस पकड़ के लाएंगे। ये विपक्ष को कटाक्ष करके या उनको कोई नाम दे के नहीं चलेगा। ये जनता का आंदोलन है, विपक्ष का आंदोलन नहीं है। और जब देखिए, विपक्ष की जिम्मेदारी ये है कि जब कोई आंदोलन हो और वो जायज हो तो उसमें उनको अपनी बात रखनी चाहिए, समर्थन करना चाहिए, और विपक्ष के लोग वही कर रहे हैं।
चंद्रशेखर जी, जिस तरीके से बैरिकेटिंग कर दी गई धरना प्रदर्शन स्थल पर, गाजीपुर बॉर्डर को किलेबंदी में तब्दील कर दिया गया, सिंघू बॉर्डर पर सीमेंटेड बैरिकेड की गई, आप क्या समझ रहे हैं उससे? सरकार क्या करना चाहती है?
डर गई है सरकार, किसानों से डर गई है और तमाम तरह की कोशिश कर रही है किसानों के अंदर बदनाम करने की, लेकिन ये चलेगा नहीं। पहले बहुत सारे प्रयास हुए, आगे भी सरकार प्रयास करे। किसान हक की लड़ाई लड़ रहे हैं और अब हमारे गुरुओं महापुरुषों का आशीर्वाद उनके साथ है, वो जीतेंगे। धन्यवाद।
क्या rss की विचारधारा काम कर रही है bjp सरकार के पीछे?
ये सरकार ही rss चलाती है, प्रधानमंत्री तो कठपुतली। ये सरकार जो है पूर्ण रूप से rss चला रही है और इसका एजेंडा है कि आरक्षण खत्म कर दिया जाए, जिसका जो वंचित तबका संवैधानिक अधिकार को थोड़ा सा आगे बढ़ा था उसको हाशिए पर ला दिया जाए कि फिर से लोग जो हैं गुलामी के शिकार हो जाएं। अब ये नहीं चलेगा। अब आज़ाद समाज पार्टी भीम आर्मी इसके विरोध में मोर्चा लेके खड़ी होगी। निजीकरण जो है, भारत सरकार ने अभी अभी अपने बजट में सरकारी कंपनियों की हिस्सेदारी बेचकर कुछ हिस्सेदारी या कंपनियों को ही बेचकर जो है 1,75,000 करोड़ रुपए जुटाने का लक्ष्य रखा है, जिसमें 2 बैंक हैं, एक बीमा कंपनी है, गेल और बीपीसीएल जैसी बड़ी कंपनियां हैं। इनमें कई फायदे वाली कंपनियां हैं जो अभी फायदे में चल रही हैं और मेरी समझ में नहीं आ रहा सरकार इसको क्यों बेचना चाह रही है। इसमें लाखों लोगों को टिकाऊ रोजगार मिले हुए हैं। अब ये पैसा जो सरकार से कलेक्ट करेगी, अब समझना ये है कि उस पैसे का सरकार करेगी क्या? क्या उसे जनता के भलाई किसी काम में लगाएगी? जैसे हजारों की संख्या में सरकारी कॉलेज बनाए या हॉस्पिटल बनाए या और कोई काम। इसका एक साफ मतलब ये है कि सरकारी खजाने का मैनेजमेंट जो है, या तो उसमें सरकार ने घपला किया है या सरकार ने वो खजाना अपने लोगों पे लुटा दिया है, जिसका निजीकरण करके, अब निजीकरण करके जिसमें वो रुपए जुटाने का सरकार प्रयास करे जिससे कि सरकार चलती रहे। और मेरी राय में एक षड्यंत्र है जो सत्ता में बैठे लोगों ने रचा है लोकतंत्र को महंगा करके। अब चुनाव लड़ने के लिए करोड़ों रुपए की जरूरत है और वो करोड़ों रुपए जैसे भी किसी स्टेट में चुनाव होता है, सेंटर में होता है, सरकार उन्हें जुटाती है। अब भारतीय जनता पार्टी का आप देखोगे कि बड़े बड़े कार्यालय बने हैं अभी, और हर चुनाव में इनके विपक्ष का एक आधा हेलीकॉप्टर होता है, इनके सैकड़ों हेलीकॉप्टर होते हैं। तो देश तो इकोनॉमिक क्राइसिस में जा रहा है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी इतना पैसा कहाँ से जुटा रही है? तो मुझे ऐसा शक है कि इन्होंने पूंजीपतियों से साठगांठ की है कि आप हमें पिछले दरवाजे से मोटा चंदा देते रहें और हम उसके एवज में सरकारी कंपनियों को आपके हवाले करते रहेंगे, उनमें घाटा दिखाकर या उनको कमजोर करके और फिर उनको उबारने का उपाय ना करके। मुझे ऐसा लगता है कि सरकार फिर कैबिनेट प्रस्ताव लाके ये मालिकाना हक जो है वो पूंजीपतियों को, उद्योगपतियों को दिलाना चाहती है, जिसके एवज में वो एक मोटा चंदा जो है लेती है। राजनीतिक दल जो भी है, वर्तमान की सरकार है। 1990 से आर्थिक सुधारों से निजीकरण को बढ़ावा मिला और लगभग 64 लाख सरकारी नौकरियां खत्म हो गई। सरकार रोजगार तो दे नहीं पा रही है, जबकि जो नौजवान पढ़ रहे हैं उनके भविष्य के साथ जरूर खिलवाड़ कर रही है। इसमें हमारी दूसरी समस्या भी है, वो ये है कि जैसे ही कोई कंपनी सरकारी होगी उसमें आरक्षण खत्म कर दिया जाएगा। यानी एक कंपनी जो सरकार द्वारा जनता के पैसे से बनाई गई थी वो निजी हाथों में चली जाएगी और आरक्षण जो है वहां नहीं मिलेगा। ऐसा मारुति और बालको में भी ऐसा पहले हो चुका है। इस तरह से आरक्षण के संवैधानिक प्रावधानों का मजाक उड़ाया जा रहा है।
दूसरी तरफ सरकार अपने साथियों उद्योगपतियों को सरकारी कंपनी सस्ते रेट में लुटा रही है, सस्ते दामों में जो है उद्योगपतियों को बेच रही है। ये हर लिहाज से गलत है, सरकारी कर्मचारियों के लिए भी, इस देश के वंचित समाज के लिए भी, इस देश के युवाओं के लिए भी और देश के गरीबों के लिए भी, क्योंकि सरकारी जो उपक्रम है उनमें गरीबों को थोड़ी सी सहायता मिलती है। सरकारी जो उपक्रम है वहाँ से सरकारी नीतियाँ जो हैं वो गरीबों के लिए लाभ के लिए होती है। अगर हम उदाहरण के तौर पर बात करें तो रेलवे आप इसका बड़ा उदाहरण है और बर्बाद करने के लिए बीएसएनएल इसका बड़ा उदाहरण है। बीएसएनएल बर्बाद हुआ तभी तो जियो चल रहा है, और रेलवे इसलिए क्योंकि एक गरीब आदमी भी उसमें, एक अमीर भी उसमें सफर कर सकता है और एक गरीब भी सरवाइव कर सकता है। सरकार गरीबों की आमदनी तो बढ़ाने से गई, लेकिन जो उनका जरिया था उसको भी जो है छीनने का काम कर रही है। ये मेरी निजीकरण पे बात है। अब बात करेंगे लेटरल एंट्री की। भारत सरकार में ज्वाइंट सेक्रेटरी और डायरेक्टर के लिए 30 अफसरों को जो है नियुक्त करने के मामले में देश के जो तमाम युवा हैं उनमें बहुत आक्रोश है। और सबसे शर्मनाक ये है कि केंद्रीय वित्त मंत्री ने बाकायदा ट्वीट किया इस जानकारी के लिए कि मैं घोषणा करती हूं, मानो देश के युवाओं के लिए उन्हें नौकरी का कोई अवसर दिया हो कि मैं नौकरियों की घोषणा करती हूं, जबकि हमारे देश के जो और भी जो मिनिस्टर हैं वो कह देते हैं कि हमने ठेका नहीं ले रखा युवाओं का, जबकि 51% युवा वाले देश में युवा देश की रीढ़ है, उनको नकारा नहीं जा सकता है। भारतीय संविधान के आर्टिकल 315 से 323 के बीच केंद्र और राज्य सरकारों के लोक सेवा आयोग का प्रावधान है। इन्हें सरकारी सेवाओं में नियुक्ति के लिए नियम बनाने में परीक्षा आयोजित करने का जिम्मा सौंपा गया है। सरकार अधिकारियों की नियुक्ति के मामले में इतना गंभीर, सरकारी अधिकारियों की नियुक्ति के मामलों को इतना गंभीर समझा गया है कि उसे बाकायदा संविधान का हिस्सा बनाया गया है। अब उसी का उल्लंघन करके चोर दरवाजे से यानी कि लेटरल एंट्री से के जरिए अपने अफसर भरे जा रहे हैं। वो ये इसलिए भी बुरा है कि अगर सरकार अपने चहेते लोगों को सिस्टम में बिठा देगी तो मुझे लगता है कि राजा ने दिन कहा तो रानी ने भी दिन कहा और मंत्रियों ने भी दिन कहा, राजा ने रात कही तो रानी ने भी रात कही और मंत्रियों ने भी रात कही, और ये सुबह सुबह की बात थी। मुझे ऐसा लगता है अगर सरकार के चहेते लोग वहां बैठ जाएंगे तो मुझे लगता है कि ना तो न्याय संगत कोई काम होगा, ना ही संविधान संगत कोई काम होगा, ना ही कानून के दायरे में कोई काम होगा। और कई मामलों में हमने देखा भी है कि आंदोलन करना हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, जबकि वहाँ लोहे की इतनी लंबी लंबी कीलें जो हैं वो गाड़ दी जाती हैं और उसके साथ साथ जो है वो वायर जो है वो वायर लगाया जाता है जो बॉर्डर पे लगा हुआ है। इसमें कुछ बड़ी समस्याएं जो हैं वो फ्यूचर में जो आने वाली, उसको भी मैं आपकी जानकारी में रख देता हूं। एक तो ये संविधान का खुला उल्लंघन है, क्योंकि अवसर की समानता के संवैधानिक सिद्धांत को पर लेटरल एंट्री एक हमला है। यहाँ इसमें अवसर की समानता नहीं, सरकार जिसे चाहेगी वो रखेगी, तो ये भी निजीकरण ही है। जो छात्र नौजवान इन नौकरियों के लिए कई वर्षों से दिल्ली में रह के कठिन मेहनत कर रहे हैं, देश के कहीं भी किसी कोने में रह के मेहनत कर रहे हैं, उनके साथ भी अन्याय, उनका हक मारा जा रहा है। इस वजह से नौकरियों के अवसर लगातार खत्म हो रहे हैं। लेटरल एंट्री के जरिए प्राइवेट कंपनी के लोगों को सीधे सरकार में लाया जा रहा है। ये उन लोगों के साथ भी अन्याय है जो पहले से सेवा में और पदोन्नति पाने के लिए लंबे समय से प्रतीक्षा कर रहे हैं। जो पहले से लोग सेवा में हैं उनको संयुक्त सचिव बनने में, अगर मैं बात करूं सेक्शन अधिकारी की, तो उसको 25 से 30 साल लगते हैं। अगर मैं बात करूं आईएएस अधिकारी की, तो संयुक्त सचिव बनने में एक आईएएस को लगभग 16 साल लगते हैं। तो वो गैर जिम्मेदार लोग जो सरकार रख रही है, जिनके पास कोई ज़्यादा अनुभव भी नहीं है, इस तरह की नियुक्तियों में कोई परीक्षा न होने से भ्रष्टाचार और भाई भतीजेवाद में खुली छूट मिल जाएगी। सरकार ने साफ कर दिया कि नियुक्ति में आरक्षण नहीं मिलेगा, जबकि अवसर की समानता का सिद्धांत यह है कि आरक्षण व्यवस्था रहेगी और सबको मौका मिलेगा। और ये बात लेटरल नियुक्ति की विज्ञापन में भी देखी जा सकती है, यानी लेटरल एंट्री आरक्षण के को बाईपास करने का जरिया बन गया है। 2019 में जो लेटरल भर्तियां हुई थी उनमें एक भी एससी, एसटी, ओबीसी और माइनॉरिटी के व्यक्ति को कोई जगह नहीं दी गई थी। सरकार ने ना कोई विज्ञापन निकाला ना कुछ किया, अपने चाहिए लोग वहां रख लिए थे। इससे सरकार के इरादे साफ है कि हमारी सरकार से, इससे सरकार का साफ होगी वो आरक्षण खत्म करना चाहती। हमारी सरकार से मांग है कि लेटरल एंट्री बंद कर दे और प्राइवेट सेक्टर में रिजर्वेशन की व्यवस्था करे, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि सरकार rss का जो छिपा हुआ एजेंडा, जैसे बहुत बार कहता है आरक्षण की समीक्षा होनी चाहिए, तो सरकार आरक्षण को खत्म करने का जो है, जो rss का एजेंडा था उस पर पिछले दरवाजे से काम कर रही है और खूब धन इकट्ठा करके, यानी कि निजीकरण करके, अथाह धन इकट्ठा करके सरकारी जो संसाधन हैं और देश सरकारी डिपार्टमेंट संसाधनों में कब्जा करके लोकतंत्र की हत्या कर देना चाहती है, लोकतंत्र खत्म कर देना चाहती है। ये पूरा षड्यंत्र जो है चल रहा है, इसके खिलाफ हम लोग 7 मार्च को संसद का घेराव करेंगे। ये किसी कीमत पर बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इस देश के युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ की जाएगी और सरकार ये सोचेगी कि लोग चुपचाप बैठ रहेंगे, तो मैं भीम आर्मी और आज़ाद समाज पार्टी की तरफ से ये घोषणा करता हूं कि 7 मार्च को हम संसद का घेराव करेंगे और ये हमारे आंदोलन का पहला चरण है।
अगर सरकार इसके बाद भी नहीं जाएगी और वो तानाशाही बरकरार रखेगी और इनको बेचने का प्रयास करेगी, पहली बात तो सरकारी किसी भी संपत्ति को हम लोग बिकने नहीं देंगे। ये ना तो सरकार ने बनाई है, इस सरकार ने तो नहीं बनाई है बिल्कुल भी, इन्होंने तो सिर्फ बेची है। तो इससे देश कमजोर हो रहा है आर्थिक रूप से, ये नहीं होने देंगे। तो सरकार होश में आ जाए और ये घोषणा जो उन्होंने की है ये बंद करें। सरकार के लोगों में बहुत पैसा है, rss के लोगों ने खूब बड़े बड़े दफ्तर बनाए हैं, उनको बेच के जो है सरकार इस पे देश को आगे चलाने के लिए काम कर सकती है। अगर ऐसा नहीं होता तो 7 मार्च तो पहला चरण है आंदोलन का, उसके बाद पंचायतें जो है हम लोग जिला लेवल पे, मंडल लेवल पे और प्रदेश लेवल पर करेंगे। और ये आगामी जो भविष्य की जो रणनीति होगी आंदोलन को लेकर, वो बहुत सारे लोगों से डिसाइड बात करके प्रदेशों में हम लोग 2 अप्रैल की तरह भी इस पर काम कर सकते हैं। लेटरल एंट्री बंद करो, तमाम खाली पद जो हैं वो भरे जाएं, जो बैकलॉग है। अंधाधुंध निजीकरण बंद करो, निजी क्षेत्रों में आरक्षण लागू करो, किसान विरोधी कानून वापस लो और एमएसपी पे कानून पारित करो, क्योंकि 70 दिन से ज़्यादा हो गए और किसान लाचार है। किस हालात में सरकार को कोई परवाह नहीं, सरकार बस किलेबंदी कर रही है। सरकार जो है किसी की हितैषी नहीं है, ये एक एक करके सबको कमज़ोर कर रही है और सबके कमज़ोर होने से देश कमज़ोर हो जाएगा। तो 7 मार्च को हमारा जो है संसद का घेराव रहेगा और उसके बाद जो भी आगे रणनीति होगी वो आपको प्रेस के माध्यम से सूचित किया जाएगा। धन्यवाद।
सभी अहम खबरों के लिए news mx को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकॉन को जरूर दबाएं। लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें।